नमस्कार, जय हिंद दोस्तों this is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. आप सभी उत्तर प्रदेश के भविष्य के भावी टीचरों का हार्दिक स्वागत है, तहे दिल से अभिनंदन है। दोस्तों, यहाँ पर चतुर्थ सेमेस्टर का मैथ का वीडियो त्रिकोणमिति यानी TRIGONOMETRY का ये वीडियो पार्ट टू आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ, जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं और कमज़ोर छात्र जिनका यह पोर्शन जो है ज़्यादा कमज़ोर है, बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। बेसिक से समझाऊंगा, चाहे पार्ट वन हो चाहे पार्ट टू हो, ठीक है। तो पार्ट वन भी देखिएगा, सारी प्लेलिस्ट में क्लासेस उपलब्ध है। धीरज द्विवेदी की तरफ से आप सभी बहन भाइयों का हार्दिक स्वागत है, प्लेटफॉर्म पर अभिनंदन है। दोस्तों बता देते हैं, UPTET की भी क्लास हमने स्टार्ट कर दी है और सारी प्लेलिस्ट में जाके बेहतर नोट्स आप बनाइएगा। आप ये समझ लीजिएगा, अगर कोई भी सेमेस्टर पढ़ रहे हैं या UPTET पढ़ रहे हैं, सी सी टेट पढ़ रहे हैं, तो हमेशा एक सफलता का मूल मंत्र याद रखिएगा, हमेशा अपना नोट्स पढ़ेंगे, किसी का दिया हुआ नोट्स नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि अगर सफलता चाहिए तो अपने नोट्स हैंड राइटिंग में लिखिएगा, रिवाइज करिएगा, फिर पढ़िएगा, तब एग्ज़ाम दीजिएगा। ये हमारा टारगेट है और इसमें आप सफल रहेंगे जैसा कि आप करते आए हो। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, हमेशा त्रिकोणमिति में एक चीज़ याद रखिएगा, क्या होता है कि एक कोण होता है, उसमें कहा जाता है कि त्रिकोणमिति क्या है। भैया त्रिकोणमिति वही है कि हम तीनों भुजाओं को ज्ञात करते हैं, उनके अनुपात ज्ञात करते हैं, वही हमारा त्रिकोणमिति है। हम इस टाइप का जो एक फिगर होता है जिसमें ये होता है कर्ण, यानी इस फिगर में ये वाला कर्ण है, ठीक है, तो लंब हमारा ये हो जाएगा, यानी लंब लंबा जो ऊपर से सीधा जो है डंडा हम कर देते हैं और डायरेक्ट हम ऐसा लेटा हुआ जैसे ही हम सीढ़ी नुमा डालते हैं तो इसको हम कह देते हैं कर्ण, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। और जो नीचे वाला है वो आधार होता है, ठीक है। इतना तो समझ गए होंगे, ये आप जानते होंगे। हमें क्या ज़रूरत पड़ेगी, sine theta, cos theta, tan theta, और इन साइन कॉस टेन के ही उल्टे होते हैं कॉसेक, सेक और काट, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पर कुछ आधार देखते हैं। अगर बहुत अच्छे ढंग से देखना है तो पहला पार्ट आप जरूर देखिएगा। साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, यानी आप कह सकते हो कि अगर यल ये है यानी लंब ये है तो कर्ण ये है और ये आधार है, ये हमने अभी ऊपर बताया। तो साइन थीटा क्या है, लंब बटे कर्ण, यानी लंब बटे कर्ण, यानी अगर तीन बटे चार है साइन थीटा का मान तो हम यहाँ पर तीन लिखेंगे और यहाँ पर चार लिखेंगे, ठीक है। तो अब कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण, तो आधार ये है और बटे कर्ण। अगर यहाँ पर कॉस थीटा बराबर तीन बटे चार होता तो यहाँ पर तीन बटे चार लिख देते, बस कोई कोई दिक्कत ही नहीं। अगर कहते भाई टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, तो टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, ठीक है। तो लंब बटे आधार यानी अगर तीन बटे चार टेन थीटा बराबर होता तो तीन यहाँ पर लंब हो जाता और चार यहाँ पर आधार हो जाता। आप कह सकते हो कि साइन थीटा का उल्टा कॉस कॉसेक होता है, कॉस का उल्टा सेक होता है, टेन का उल्टा कॉट होता है। बिल्कुल वीडियो में बने रहिएगा, अगर समझ में नहीं आता है तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आगे सवाल करने वाला हूँ, देखिएगा कैसे होते हैं।
और दो क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, आपका टेस्ट भी ले लिया जाएगा। देखिएगा, प्रश्न आधारित क्वेश्चंस में साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो कॉसेक हो गया कर्ण बटे लंब, यानी उल्टा। कॉस होता है आधार बटे कर्ण, तो यानी उल्टा सेक हो जाएगा कर्ण बटे आधार। टेन होता है लंब बटे आधार, तो कॉट हो जाएगा उल्टा आधार बटे लंब। तो यानी साइन, कॉस और टेन को ही आपको याद रखना है। बस इसको हमने बताया भी था कि भाई कैसे याद सकते हैं, लाल बटे कक्का के नाम से इस ट्रिक को मैंने आपको बना बताया था कि ये साइन होता है, ये कॉस होता है, ये टेन होता है। कैसे साइन होता है लंब बटे कर्ण, ये देखिएगा, आधार बटे कर्ण क्या होता है कॉस थीटा, और लंब बटे आधार क्या होता है टेन थीटा। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। चलते हैं दोस्तों आप क्वेश्चंस की तरफ। कैसे क्वेश्चंस होते हैं मैंने आपको बताया था कि बेसिक में जो है आपका त्रिभुज है, एक हमने त्रिभुज दिया था और ये चीज़ें हम अभी आपको बता भी चुके हैं ऊपर फिगर में, बाकायदा साइन कॉस टेन, ठीक है। फिर से मैंने आपको यहाँ पर एक फिगर में दिया है, ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो आप चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये है कि भाई ये तो आप जानते हो कि भाई डेफिनेशन अभी ऊपर बताया था कि साइन थीटा बराबर अगर तीन बटे चार दिया जाए तो कॉसेक थीटा का मान क्या होगा, आपसे पूछ लिया जाए। तो आप जानते हो कि साइन का उल्टा होता है कॉस, तो अगर साइन तीन बटे चार है तो कॉसेक क्या होता है, साइन का उल्टा होता है कॉसेक। अगर कॉसेक पूछा जाए, साइन अगर तीन बटे चार है तो कॉसेक हो जाएगा चार बटे तीन। अगर यही पूछ लिया जाए कि भैया कॉस थीटा बराबर जो होता है वो एक बटे दो होता है तो सेक थीटा बराबर क्या होगा, तो आप कहोगे दोस्त कि अगर कॉस जो है एक बटे दो है तो सेक थीटा जो हो जाएगा ये दो ऊपर चलाएगा, क्योंकि उल्टा होता है दो बटे एक यानी केवल दो हो जाएगा। अगर आपसे कह दिया जाए कि टेन थीटा बराबर, टेन थीटा बराबर अगर तीन बटे पाँच है तो कॉट थीटा बराबर क्या है, तो आप डायरेक्ट कह दो, कह दोगे कि कॉट थीटा बराबर हो जाएगा पाँच बटे तीन, क्योंकि उल्टा होता है। तो ये याद रखिएगा, सारे क्वेश्चन इसी पर लग जाएंगे। अब चलते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं आपसे साधारण प्रश्न, जिसमें हमने पहले पार्ट में डिस्कस करा था कि भाई पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है। आप जानते हो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, तो साइन थीटा बराबर अगर दिया है, आपसे क्वेश्चन पूछेगा दो नंबर में कि दो बटे तीन, तो या और ये बता दो कि टेन थीटा का मान क्या होगा, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा। लेकिन एक चीज़ आप जानते हो कि लाल बटे कक्का में, लाल बटे कक्का में क्या होता है कि टेन का मान क्या होता है, लंब बटे आधार। तो लंब बटे जो आधार होता है, तो यार आधार यहाँ पर देखो क्या आधार दिख रहा है, आधार तो हमें ज्ञात करना है, तो हमें टेन थीटा का मान निकालने के लिए आधार सबसे पहले ज्ञात करना होगा, जिससे टेन थीटा का मान निकल जाए। तो आधार ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे कि पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, और पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, कर्ण स्क्वायर यानी कर्ण ये होता है बराबर आधार स्क्वायर, आधार ये होता है, और लंब स्क्वायर, लंब ये होता है।
तो आप जान लो कि कर्ण की वैल्यू निकालनी है, वो आधार की वैल्यू निकालनी है और कर्ण और लंब दिए हैं तो कर्ण तीन दिया है यानी तीन का होल स्क्वायर, आधार निकालना ही है, आधार का होल स्क्वायर वैसा ही कर दिया, दो का होल स्क्वायर यानी लंब कर दिया। और यहाँ पर जैसे ही हमने आधार निकाल लिया तो आधार स्क्वायर बराबर पाँच आया, तो अगर आधार स्क्वायर बराबर पाँच है तो आधार बराबर क्या हो जाएगा, रूट पाँच, तो ये हमारा आधार आ गया। यानी अब हमने आधार में रख दिया पाँच, तो अब आप टेन थीटा का वैल्यू निकाल सकते हो ना। टेन थीटा होता है लंब बटे आधार, ये लंब हो गया, ये आधार नीचे वाला, तो दो बटे पाँच, आराम से कह सकते हो कि दो बटे भैया ये पाँच निकाली थी रूट पाँच, तो दो बटे रूट पाँच इसकी जो है वैल्यू हो जाएगी। बस कुछ नहीं, यही है हमारा। अगर आपसे ये कह दे कि भाई कॉस थीटा का मान क्या होगा, अगर कॉस थीटा का मान निकालना होता, अभी हमने दो बटे पाँच निकाला है रूट पाँच, यही हम इसमें से अगर आपसे पूछ देते कि कॉस थीटा का मान क्या होता, तो आप कह देते कि कॉस थीटा बराबर क्या होता है, लाल बटे कक्का में आप जाएंगे, लाल बटे कक्का में जाएंगे तो साइन कॉस टेन होता है, तो कॉस का मान होता है आधार बटे कर्ण, तो आधार हमारा है रूट फाइव और बटे तीन, यानी रूट फाइव बटे तीन जो है कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम देखा जाए कि भैया इसमें जो है हमें कॉसेक थीटा बता दीजिएगा, तो कॉसेक थीटा में कौन सी दिक्कत थी, कॉसेक थीटा तो हमारा दो बटे तीन सवाल में दिया ही था, तो कॉसेक थीटा डायरेक्ट हम उल्टा कर देते हैं साइन का, तो तीन बटे दो हो जाता, ठीक है। और इसी के हिसाब से अगर बोल देता कि कॉसेक हो गया कॉट हो जाता, कॉट अभी जो है कॉट किसका उल्टा होता है, टेन का उल्टा होता है, तो भाई कॉट किसका उल्टा होता है, टेन का होता है, सेक किसका होता है, कॉस का होता है। तो कॉट जो है अगर निकालना होता तो टेन अगर दो बटे रूट फाइव है तो कॉट क्या हो जाता, रूट फाइव बटे दो। तो सारी चीज़ें समझ में आ गई। आप चलते हैं एक आपके लिए प्रश्न देते हैं कि अगर टेन थीटा बराबर तीन बटे दो है तो साइन थीटा बराबर क्या होगा। जल्दी से करिए क्वेश्चन। यदि टेन थीटा बराबर, मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पर एक फिगर बनाना, और टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार, और लंब कितना है ऊपर तीन है, और आधार लंब कितना है ऊपर तीन है, और आधार कितना है नीचे वाला यहाँ पर दो। अब यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय लगाकर आधार ये कर्ण निकालिएगा, और कर्ण जैसे ही निकल आएगा वैसे ही जो है साइन थीटा बराबर निकाल लीजिएगा, जो लंब बटे कर्ण होता है। जल्दी से यहाँ पर निकाल के बताइएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले आप एक सूत्र याद रखिएगा, साइन स्क्वायर थीटा बराबर cos square theta, sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, सेक स्क्वायर थीटा बराबर टेन स्क्वायर थीटा प्लस वन होता है, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta होता है। लेकिन कुछ सवाल ऐसे आते हैं आपके सामने कि भाई ये बता दीजिएगा कि टेन थीटा बराबर दो है तो sine theta plus cos theta का मान बताइएगा।
अब आपने यार एक चीज़ देखी कि टेन थीटा बराबर अगर दो है, टेन थीटा बराबर होता क्या है, लंब बटे आधार। लंब हमारा ये है, आधार ये है, अगर दो है यानी इसको हम दो बटे एक तो लिख सकते हैं ना, तो आधार जो है लंब बटे आधार यानी दो बटे एक, तो यानी लंब दो हो गया, आधार एक हो गया, तो ये वाली वैल्यू हमें निकालने के लिए पाइथागोरस प्रमेय लगानी पड़ेगी। और पाइथागोरस प्रमेय जैसे ही हम लगाएंगे वैसे ही क्या होगा, इस भुजा को हम ज्ञात कर लेंगे, और इस भुजा को जैसे ही हम ज्ञात कर लेंगे वैसे ही साइन थीटा और कॉस थीटा की का, का वैल्यू हम यहाँ पर निकाल लेंगे। तो लेकिन पूछा है sine theta plus cos theta की वैल्यू, तो यहाँ पर याद रखिएगा कि जैसे ही हमने ये वाली वैल्यू निकाली तो हमने कर्ण स्क्वायर बराबर चार का होल चार निकाला, यानी दो का होल स्क्वायर निकाला, यानी लंब का स्क्वायर और प्लस जो है आधार का स्क्वायर, तो हमारी वैल्यू आ गई रूट फाइव जो है हमारा एक कर्ण हुआ, यानी रूट फाइव जो है हमारा ये हुआ। तो यहाँ से अगर हम इस वैल्यू से साइन थीटा अगर निकालेंगे तो कितना होगा, साइन थीटा हम जानते हैं कि लंब बटे कर्ण होता है, यानी साइन थीटा होता है दो बटे रूट फाइव। तो हमने यहाँ पर लिखा है लंब बटे कर्ण, यानी ये वाली वैल्यू जब रूट फाइव हो गई तो ये जो है साइन थीटा हो गया लंब बटे कर्ण यानी दो बटे रूट फाइव, ठीक है। जैसे ही दो बटे रूट फाइव हो गई तो हमें कॉस, कॉस भी वैल्यू चाहिए थी, क्योंकि हमने अभी, अभी हाल ही में दो बटे पाँच निकाली है, दो बटे रूट पाँच। तो साइन थीटा का अगर दो बटे रूट पाँच हुई तो कॉस थीटा क्या होता है, आधार बटे कर्ण, तो आधार हमारा ये है, आधार और कर्ण हमारा ये है, तो एक बटे रूट पाँच ये हो गई। तो sine theta plus cos theta की अब वैल्यू बतानी है। तो जैसे ही हमने इन चीज़ों की वैल्यू निकाल ली, अब इनमें जो है हमने इसकी वैल्यू रख दी, इसमें जो है हमने इसकी वैल्यू रख दी, अब प्लस को जो है हमने इसको जोड़ा। जब आप जानते हो कि हर हर अगर समान है तो बिल्कुल सेम टू सेम रख देते हैं और डायरेक्ट ऊपर वाली संख्या को जोड़ देते हैं। तो बस हमारा यही आंसर हो जाए दो एक तीन बटे रूट पाँच। चाहे आप एलसीएम लेके कर लो, चाहे कोई दिक्कत नहीं। अगर आप एलसीएम लेके करते तो यहाँ पर रूट फाइव लेते, रूट फाइव एकन रूट फाइव, तो एक का ऊपर होता दो और रूट फाइव एकन रूट फाइव, एक का ऊपर होता दो, तो तब भी आ जाता तीन बटे रूट पाँच। ठीक है, आप समझ गए होंगे। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई टेन थीटा बराबर वन बटे दो, तब टेन स्क्वायर थीटा बराबर tan square theta plus cot square theta क्या होगा। तो आप जानते हो कि टेन थीटा जो होता है वो कॉट का उल्टा होता है, या कॉट थीटा होता है वो टेन का उल्टा होता है, या साइन थीटा होता है वो कॉसेक का होता है, और कॉसेक क्या होता है साइन का होता है। तो आपको अगर दिया है कि टेन थीटा बराबर वन बटे दो, तो tan square theta plus cot square theta की मान बताओ। जब यार टेन दिया है तो काट तो आप निकाल सकते हो, तो काट क्या हो जाएगा, कॉट थीटा क्या हो जाएगा, यहाँ पर टेन का उल्टा कॉट होता है तो कॉट का क्या हो जाएगा, कॉट हो जाता हो जाएगा यहाँ पर दो, क्योंकि दो बटे एक करोगे तो नीचे वाले एक का तो मतलब ही नहीं होता है, ऊपर होता तो चलो चल जाता। तो यहाँ पर टेन का उल्टा कॉट होता है, कॉट का वैल्यू हो गया दो, तो बस इसमें मान रख दो। तो एक बटे दो अगर टेन थीटा की मान थी तो यहाँ पर चूंकि होल स्क्वायर है तो यहाँ पर जैसे ही हमने होल स्क्वायर कर दिया तो इसका भी कर दिया, और कॉट का आया था दो तो इसका भी होल स्क्वायर कर दिया, तो ये हो गया हमारा एक बटे चार, ये हो गया केवल चार।
अब हमने क्या करा, इसको एलसीएम से हल कर लिया। एलसीएम से हल ना करो तो डायरेक्ट अगर ऐसी संख्या है तो चार चक्कू सोलह और एक सत्रह बटे ये वाला चार रख दो, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये आप समझ गए होंगे क्योंकि ये चीज़ तो आप सॉल्व ही कर लोगे, नॉर्मल सी बात है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक जरूर करिएगा। एक चीज़ आपको और बता देते हैं, यहाँ पर साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा के कुछ मान याद कर लो। कैसे? तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि साइन थीटा तीस, साइन जो है तीस का मान क्या होता है, आप कहोगे एक बटे दो, साइन पैंतालीस का एक बटे रूट दो, साइन साठ का root three by two, ninety का वन, ऐसे ही cos theta one root three by two, क्योंकि यहाँ पर जैसे ही साइन इधर से चलता है और इसका जो है कॉस डायरेक्ट उल्टा होता हुआ इधर तक चला आता है। कैसे? केवल साइन का आप याद कर लो और साइन के बाद जो है कॉस उल्टा रख देना। जैसे कि देखिएगा जीरो डिग्री साइन थीटा का मान होता है जीरो, लेकिन इधर होता है नाइन्टी डिग्री। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यही वाली वैल्यू यहाँ आ जाएगी, फिर ये वाली वैल्यू यहाँ आ जाएगी, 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 यानी बिल्कुल उल्टा चलता है, ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे ऐसे ही होता है टेन और काट में टेन जो है, और अगर बोला जाए कि टेन की वैल्यू अगर रूट थ्री बाई थ्री है तो कॉट की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहोगे कि कॉट की वैल्यू बिल्कुल उल्टी होती है। तो आप इन मानों को याद कर लीजिएगा, इन मानों को जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर टेन थीटा जो है तीस डिग्री का मान जो है क्या होता है, टेन तीस का मान वन बाई रूट थ्री होता है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मिसप्रिंट हो गई है, यहाँ पर वन बाई रूट थ्री कर लीजिएगा, है ना, वन बाई रूट थ्री। अब स्क्रीनशॉट लीजिएगा, यहाँ पर वन बाई रूट थ्री करिएगा, वन बाई रूट थ्री। तो आप समझ गए होंगे। देखिएगा मैं एक और सारणी दे रहा हूँ, ये बिल्कुल प्योर सारणी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि साइन का अगर जीरो है, एक बटे दो है, रूट टू बाई जो है टू है, और यहाँ पर जो है रूट थ्री बाई टू है, तो इन चीज़ों को आप देख लीजिएगा। वैसे तो मान यहाँ पर एक बटे रूट दो होता है, लेकिन अगर ऊपर गुणा करा दी जाए और ऊपर रूट दो से गुणा करा दी जाए तो यही बन जाता है हमारा रूट बटे दो, ठीक है। अब सवाल जरा हम करते हैं एक सवाल। सवाल ये है कि साइन साठ डिग्री मान, जो काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, और कॉस तीस डिग्री माइनस कॉस साठ डिग्री साइन तीस डिग्री, ये सारणी से सवाल होगा। आप याद रखो कि इनका मान आपको याद रहना चाहिए। साठ तीस पैंतालीस के तो मान आपको तीनों समीकरण के याद ही रहने चाहिए। साइन साठ, साइन तीस, साइन पैंतालीस, कॉस साठ, कॉस तीस, कॉस पैंतालीस, टेन साठ, टेन तीस, टेन पैंतालीस, बस इतने दो मान आप छः मान याद कर लो, ठीक है, सारणी से देख के ऊपर वाली। अब देखो यहाँ पर क्या है कि साइन साठ का मान होता है root three by two, cos तीस का मान होता है root three by two, cos साठ का मान होता है वन बाई टू और साइन तीस का मान होता है वन बाई टू। बस इतना मान याद है तो डायरेक्ट आप रख दो।
तो यहाँ पर जैसे ही हमने इस मान में रखा साइन साठ कॉस तीस, कॉस साठ साइन तीस, जैसे ही हमने रखा तो रूट थ्री, क्योंकि भाई रूट थ्री और रूट थ्री जैसे ही गुणा होता है तो कट कट जाता है और थ्री और थ्री जो है उनका वैल्यू एक ही हो जाता है। जैसे रूट टू हो और रूट टू का गुणा कराएँगे तो केवल दो आएगा, ऐसे ही रूट थ्री और रूट थ्री का गुणा कराएँगे तो केवल रूट थ्री हट जाएगा, केवल थ्री आएगा। वैसे ही नीचे कराया तो दो दूनी चार हो गया और इसका ऊपर कराया तो एक आ गया, इसका नीचे कराया तो चार आ गया। अगर नीचे वाली वैल्यू समान है तो नीचे एलसीएम समान होगा और तीन से एक जाएगा, दो आ जाएगा, दो को काट दिया, दो एकम दो, दो, दो दूनी चार, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपके लिए, एक क्वेश्चन आपके लिए ये है कि भाई साइन, साइन पैंतालीस ये सारणी से करिएगा, साइन पैंतालीस, कॉस पैंतालीस और टेन पैंतालीस, कॉट पैंतालीस, इनका मान आपको बताना है। कमेंट में ये जवाब आपको देना होगा। यहाँ पर जो है सारी चीज़ें आपको डिस्कस करी गई है। एक बार सारणी का जो है ज़रूर अवलोकन करें जिससे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं और सारणी को बनाइएगा कॉपी में जिससे चार से पाँच मान आपको याद हो जाएं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी कारगर साबित होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी आपको बताएं। इसका जो है नोटिफिकेशन आप जो है नीचे आ, अपना जो नोट पॉइंट है वो नीचे जरूर दें कमेंट बॉक्स में। आंसर दोनों क्वेश्चन के हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, सवाल लगा के केवल आंसर हमें कमेंट करिएगा। वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा और अगर पहली बार है यूपी टेट में बेहतर स्कोर करने के लिए तो सब्सक्राइब चैनल जरूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।